हेलो runnergaming भैया, मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ। फेसबुक पे आपकी हर वीडियो देखता हूँ और लाइक भी करता हूँ। ये मेरा भाई है, ये पबजी का प्लेयर है, ये आपको one on one M two four में आपको challenge करता है। तो आप प्लीज़ challenge एक्सेप्ट करिए और thank you.
For me!
बंदे ने बहुत खतरनाक ओपनिंग किया है भाई, कैसे यार ओपी भाई। भाई एम टू फोर बहुत ही ओपी चला रहा है बंदा। नाइस भाई, बारह।
Team match, let's go.
तो क्या हालचाल है मेरे भाई लोग। ये वाले मैच में सीन कुछ ऐसा होता है भाई, मैच के बीच में मुझे ऐसा लगता है कि यार मेरे पास भी काश एम टू फोर रहता, तो भाई क्यों मुझे ऐसा फील होता है, तो आगे आप लोग मैच को पूरे देखोगे तो समझ जाओगे।
First point for the red team!
तो फिलहाल के लिए यहाँ पर इस बंदे के साथ मैंने challenge लगाया है और ये भाई है पाकिस्तान से और मेरा फ़ैन भी है। तो यार बहुत ही ज़्यादा मैं एक्साइटेड था इस भाई के साथ खेलने के लिए और मैंने आज ही ये मैच खेला है इस भाई के साथ और आप लोगों को आज ही ये गेम दिखा रहा हूँ, क्योंकि भाई Match तो बहुत ही टक्कर का गया है।
Reloading! Enemy down!
और ये हो चुका है पहला वाला पट्टे से टकीला शॉट, और इसी के साथ मुझे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस मिलता है। तो भाई लोग पहला टकीला शॉट के लिए यार लाइक कर देना, दबा के लाइक कर दो यार, ठीक है। ये गेम में शुरुआत में मैं थोड़ा सा कोशिश कर रहा था बंदे का मूवमेंट समझने के लिए, लेकिन मेरे साथ कुछ गलत ही सीन हो जाता है। वो क्यों आगे आप लोगों को पता लगने वाला है।
Cover me!
एक शॉट लगाया, लोडिंग पे चला गया गन। क्या से भाई मैंने लगाया था लेकिन बंदा मुझे लगा थोड़ा सा टेलीपोर्ट हुआ इस जगह पर। अरे कैसे मैंने लगा दिया था एक शॉट, इतनी क्लोज में एक शॉट लगा दिया था भाई पहले। ये वाला शॉट तो यार क्या ही बोलूं, बंदा मौके पे चौका मार रहा है। कोशिश कर रहा हूँ थोड़ा सा आगे जाने के लिए। एक बॉडी कनेक्ट हुआ, एक मिस हो रहा है मेरा, और ये दूसरा बॉडी कनेक्ट।
Nice shot!
फाइनली मैंने दो पॉइंट कर लिया है। बंदा अभी मेरे से तीन पॉइंट आ गया है। एकदम भी बाहर निकलने नहीं दे रहा था, किसी तरह मैं बाहर निकला इस जगह से। ओ भाई लॉन्ग रेंज ले रहा है बंदा। मैं कोशिश कर रहा हूँ क्लोज में जाने के लिए, लेकिन उसके पास एम टू फोर है तो बहुत ही अच्छी तरीके से वो एम टू फोर का इस्तेमाल कर रहा है। फिर से long range,
I need a weapon.
कोशिश करूँगा बंदे की क्लोज में जाने के लिए, क्योंकि मेरे पास कार नाइन्टी है।
Dead!
और ये शायद से यहाँ पर स्लाइड करना चाह रहा था, लेकिन उसका क्राउच हो गया है बंदा और मेरा हो चुका है पट्टे से टकीला शॉट।
Reloading!
दो बार शॉट मिस हुआ मेरा, उसने भी एक लगा दिया
Cover me! No mercy!
और मैं थोड़ा सा क्लोज में आके इसको मारा तो बंदा पूरा डाउन हो गया। कैसा लग रहा है गेम भाई? अच्छा लग रहा है गाइस तो यार शेयर करना मत भूलना, जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। और मैच तो लगभग आधा होने वाला है और अभी भी चार पॉइंट पीछे हूँ मैं इस बंदे से। पकड़ना मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा टफ होने वाला है। M two four बहुत ही ओपी चला रहा है ये भाई।
I need a weapon.
पाकिस्तान से पहला कोई बंदा है जिसके साथ मैं खेल रहा हूँ और कोई एकदम से मेरे से आगे लीड है, ऐसा बंदा पहली बार मुझे मिला है।
Clear!
तो कोशिश करूँगा मेरा जो जितना भी भाई हंड्रेड परसेंट वो होता है ना, एफर्ट होता है ना, वो लगा देने के लिए, ताकि मैच बराबर का थोड़ा टक्कर का हो। ओ भाई एक लगा टांग पर। अरे कैसे भाई, मैंने भी लगा दिया था पहले। अभी फुल जोश में खेलना पड़ेगा भाई। अभी आधा मैच हो चुका है तो यार अभी भी बंदा मेरे से पाँच पॉइंट आगे जा चुका है। एक शॉट कनेक्ट कर दिया। थोड़ा सा बंदा अपना पोजीशन पकड़ के खेल रहा है। आ, मुझे भी लगता है अभी पोजीशन पकड़ के खेलना पड़ेगा। एक बॉडी कनेक्ट हुआ, जैसे ही दूसरा शॉट मारने जा रहा था लेकिन M two four O P चलाया इस भाई ने। एक कनेक्ट हुआ और ये दूसरा, दूसरे शॉट पे उसका वेस्ट उतर गया था पूरा का पूरा।
Killed! Half of the match is over, and the red team is in the lead.
बंदा राइट से आ रहा है, लेफ्ट में चला गया। एक Connect हुआ था लेकिन बंदा भी डाउन हो चुका है।
Expired!
देखो कितना रोटेट मारा इस भाई ने। ओ भाई, तो अभी मुझे लगता है यार चार मिनट टाइम है तो मैं भी थोड़ा सा यहाँ पर एम टू फोर का इस्तेमाल करूँ।
Dead!
और ये हो चुका है पट्टे से टकीला शॉट।
क्योंकि कार नाइन्टी एट में क्या हो रहा है ना, मैं शॉट लगा रहा हूँ और ये भाई खेलता है middle server में, तो मेरा जो Shot है ना कार नाइन्टी का वो अच्छे से रजिस्टर नहीं हो रहा है।
Enemy down! Reloading!
डैमेज तो दे रहा हूँ लेकिन भाई उसका हेलमेट वेस्ट जो होता है ना वो डैमेज नहीं हो रहा है। कभी कभार ऐसा होता है पिंग की प्रॉब्लम होने से। आपका गेम तो अच्छे से चलेगा लेकिन भाई थोड़ा सा डिसिंग होगा आपके साथ।
Killed!
और ये एम टू फोर का एक झटका काफ़ी होता है।
Cover me!
फुल दे के खेल रहा हूँ मैं, कहाँ से आएगा बंदा। जैसे ही स्लाइड करने गया बंदा बहुत ही ओपी मारा उस जगह पर।
I need a weapon. Target down!
और ये स्लाइड शॉट कैसा लगा आप लोगों को? वो भी स्लाइड करके आ रहा था क्योंकि उसे भी पता था मैं स्लाइड करने वाला हूँ, या फिर उसे लगा था मैं उसी जगह में खड़े होकर मारूंगा तो वो स्लाइड शॉट मारेगा, लेकिन उसी टाइम पे मैंने भी स्लाइड मार दिया है उस जगह में।
Clear!
और ये देखो बंदा थोड़ा सा पीछे से देख रहा था कि मैं किस तरफ से आऊँगा, लेकिन उसने उस जगह में जो जंप किया ना, थोड़ा सा उसका एम चूक हो गया क्योंकि वो जंप गलत किया।
Reloading! No mercy! Cover me!
Left में थोड़ा सा एम शिफ्ट करने में प्रॉब्लम होता है, वो सभी के होता है, और बंदा इसी का फ़ायदा उठाया इस जगह में। ये वाला शॉट मैं दो बार कोशिश किया, देखो भाई मैं कवर में था उस टाइम में, तब उसका जो गोली है वो रजिस्टर हुआ है। थोड़ा सा तो डिसिंग है इस भाई का। एक बॉडी कनेक्ट हुआ लेकिन दूसरा बॉडी जैसे ही मारने जा रहा था, लेकिन भाई उसका बॉडी लग गया मेरे पे।
I need a weapon.
एक कनेक्ट किया, अरे भाई साहब
Enemy down!
इतनी क्लोज में बंदे के जब एक शॉट लगाते हो ना भाई, बंदा कंफर्म डाउन होने वाला है, लेकिन उसके बावजूद दो शॉट देना पड़ रहा है।
Reloading!
लास्ट एक मिनट थर्टी सेकंड है, तो ये टाइम मेरे लिए थोड़ा सा Critical है और मैं बहुत ही ज़्यादा देख के खेलने वाला हूँ लास्ट टाइम पर।
Dead! Cover me!
और फिलहाल ये भाई मेरे से दो पॉइंट आगे है, तो ये दो पॉइंट कवर करने के लिए मुझे तो तीस सेकंड चाहिए भाई।
Target down!
बहुत ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन है फ़िलहाल।
बहुत आगे आके खेल रहा हूँ ताकि टाइम वेस्ट ना हो।
Dead!
और ये हो चुका है फिर से और एक बार। फ़िलहाल यहाँ पर दोनों का ही सेम पॉइंट है और लास्ट एक मिनट टाइम है दोनों के पास।
Killing spree for the blue team!
ओ भाई किसी तरह एक पॉइंट मैंने कर लिया है और एक पॉइंट करना है तो मैच थोड़ा सा हाथ में आ जाएगा, लेकिन देखते हैं क्या होता है।
Target down!
और ये दूसरा पॉइंट लास्ट मोमेंट में मैं थोड़ा सा भी गलती नहीं करना चाह रहा हूँ। जैसी पीक लेने की कोशिश किया और बंदा एकदम से मार दिया मुझे।
The blue team leads with thirty seconds left.
लास्ट थर्टी सेकंड है, एक पॉइंट आगे हूँ मैं बंदे से और किसी तरह बंदे ने यहाँ पर ले लिया है एक पॉइंट।
I need a weapon.
लास्ट पंद्रह सेकंड है भाई, बंदे ने लेवल थ्री वेस्ट उठा लिया है उसने, देखो लेवल थ्री हाँ उठाया है। और ये एक लगा
The blue team is in the lead.
और ये दूसरा shot. कैसा लगा आप लोगों को ये गेम?
Blue team victory!
अगर आप में से कोई भी चाहते हो मुझे challenge करने के लिए, आप लोगों को मेरे Instagram आईडी मिल जाएगा मेरे पेज के About में, मुझे challenge वाला वीडियो बना के Instagram पर मैसेज कर देना, मैं देख लूँगा, उसके बाद खेलेंगे। So bye bye guys, take care, love you all everyone.